Hindi भाषा के अंदर अनेक तरह के ऐसे मुहावरे हैं जिनका वाक्य में प्रयोग किया जाता है, जिसके कारण से वाक्य बड़े ही सुंदर व रोचक बन जाते हैं। और आज का हमारा मुहावरा है धज्जियां उड़ाना। यानी आज हम इस वीडियो के अंदर धज्जियां उड़ाना मुहावरे के अर्थ और इस मुहावरे के वाक्य में प्रयोग के बारे में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि धज्जियां उड़ाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है। यानी इस मुहावरे का अर्थ होता है दोष दिखाना। दोस्तों, वर्तमान में ऐसे लोग बहुत हैं जिनको अपनी गलती दिखाई नहीं देती है, चाहे फिर उन्होंने कितना भी बड़ा जुर्म या कर्म क्यों न किया हो, पर कभी-कभी कुछ लोग ऐसे लोगों को उनके दोष दिखाने लग जाते हैं। यानी उन लोगों ने जो कार्य किए हैं उनके दोष उनको बताने लग जाते हैं। इस तरह से करने को ही धज्जियां उड़ाना कहा जाता है। धज्जियां उड़ाना मुहावरे का वाक्य प्रयोग। पहला वाक्य प्रयोग, जब लोगों ने दर्शन की धज्जियां उड़ानी शुरू की तो दर्शन लोगों की नज़र से दूर भागने लगा। दूसरा वाक्य प्रयोग, आपको पता नहीं क्या कि वह कैसा है, अगर उसी समय में वहां पर होता तो उसकी इस तरह से धज्जियां उड़ाता कि वह शर्म के मारे पानी पानी हो जाता। तीसरा वाक्य प्रयोग, बड़े बाजार में राकेश ने सूरज की धज्जियां उड़ा दी। चौथा वाक्य प्रयोग, राजपाल ऐसे तो बड़ी बड़ी ज्ञान की बातें करता है, पर जब कोई उसकी धज्जियां उड़ाने लग जाता है तब उसकी बोलती बंद हो जाती है। छठा वाक्य प्रयोग, लोगों के बीच में तुम्हें श्यामलाल की धज्जियां उड़ानी नहीं चाहिए थी। सातवां वाक्य प्रयोग, जिस दिन से लखन ने महेश की धज्जियां उड़ाई है तब से वह लखन के सामने जाने से भी डरता है। दोस्तों, इस तरह से धज्जियां उड़ाना मुहावरे का वाक्य प्रयोग किया जाता है। अगर आप इस मुहावरे के बारे में किसी भी प्रकार का प्रश्न पूछना चाहते हैं तो आप अपना प्रश्न कमेंट बॉक्स में रख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप विभिन्न तरह के मुहावरों के बारे में और अधिक जानकारी चाहते हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि अगले विभिन्न तरह की वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास समय पर पहुंच सके और आप अनेक तरह के मुहावरों के बारे में ज्ञान हासिल कर सकें। तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।